SSC GD constable भर्ती 2018 को लेकर एक बड़ी खबर। बिल्कुल दोस्तों, अब आपका रिजल्ट के दिन काफ़ी ज़्यादा नज़दीक आ रहे हैं, मतलब Final Merit List है वो 20 जनवरी को आने वाली है। इसी बीच दोस्तों आपके लिए एक बुरी खबर है, काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थी परेशान हो रहे हैं क्योंकि लगातार रिजेक्शन स्लिप भेजी जा रही है। आखिर क्योंकि कल लगभग 5 तारीख से लेकर अभी तक काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थियों के कमेंट आ चुके हैं मेरे पास में कि सर मेरा रिजेक्शन स्लिप आया है, मेरा रिजेक्शन स्लिप आया है। तो ऐसे में अगर अंदाज लगाया जाए तो लगभग हजारों की संख्या में रिजेक्शन स्लिप अभी भी आ रहे हैं। बिल्कुल दोस्तों, कल भी यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर शनिवार को भी रिजेक्शन स्लिप आया है। तो इस वीडियो में दोस्तों उसी के बारे में जानकारी बताएंगे, आखिर किन किन अभ्यर्थियों के रिजेक्शन स्लिप आ रहे हैं, कि वो कौन सी बड़ी वजह है जिसके कारण आपका जो फाइनल रिजल्ट है उससे कुछ दिन पहले भी उनके रिजेक्शन स्लिप यहाँ पर भेजे जा रहे हैं। दोस्तों इसको लेकर सारी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताई। उससे पहले भी तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो और आगे आने वाली SSC GD constable भर्ती 2018 से जुड़ी हर प्रकार की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। साथ में दोस्तों महत्वपूर्ण जानकारी अपने दोस्तों के पास में भी आप जरूर शेयर कर दे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं, लगातार अभ्यर्थियों को इंतजार हो रहा था क्या पिचासी हजार सभी मेडिकल फिट कैंडिडेट भर्ती हो पाएंगे, लेकिन इसी बीच फिर से एक बार आपकी रिजेक्शन स्लिप आना शुरू हो चुकी है। बिल्कुल दोस्तों काफी ज्यादा कमेंट आ रहे हैं अभ्यर्थियों के, इसलिए मैंने सोचा एक वीडियो बना दूं मैं आप ही के कमेंटों के आधार पर। काफी ज्यादा जो फोटोज भी भेजे जा रहे हैं रिजेक्शन स्लिप के कि सर ये बड़ा रीजन, इस रीजन के कारण मेरा मेरे को रिजेक्शन स्लिप आया, इसका क्या सोल्यूशन होगा। तो दोस्तों मैं बता दूं, ज्यादातर जो कैंडिडेट है उनका रिजेक्शन स्लिप आने का कारण मैं बता देता हूं। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिसने या तो अपना डिस्ट्रिक्ट सही तरीके से नहीं अप्लाई किया, बिल्कुल, क्योंकि कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया से बिलोंग करते हैं और उन्होंने बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया या नक्सल एरिया से फॉर्म अप्लाई कर दिया, तो उनके कैंडिडेटों के रिजेक्शन स्लिप आ रहे। बिल्कुल साथ ही बहुत कई कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने डॉक्यूमेंटेशन में बड़ी गलती कर दी, जिसके कारण भी रिजेक्शन स्लिप भेजे जा रहे। कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको मेडिकल इश्यू के कारण भी अभी भी रिजेक्शन स्लिप भेजे जा रहे। तो दोस्तों यहाँ पर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेटों के ये डाउट चल रहे थे कि सर रिजेक्शन स्लिप आखिर क्यों आ रही है, कौन कौन से कैंडिडेटों की आ रही है। जो कैंडिडेट फिजिकली के साथ में मेडिकली ग्राउंडली फिट हुआ है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में एकदम फिट हुआ है, उन सभी कैंडिडेटों को घबराने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन जिन कैंडिडेटों ने किसी न किसी प्रकार की गलती की है तो उनको ये रिजेक्शन स्लिप आ सकता है। बिल्कुल दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेटों के शुक्रवार और शनिवार को भी रिजेक्शन स्लिप आए थे। काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थी कमेंट कर रहे थे कि सर मेरा रिजेक्शन स्लिप आया है और उसमें सर डिस्ट्रिक्ट के कारण ये बड़ा रिजेक्शन स्लिप भेजा गया है, क्योंकि जो मेरा डिस्ट्रिक्ट था वो जनरल एरिया से बिलोंग करता हूं और मैंने बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया से फॉर्म अप्लाई कर दिया था, जिसके कारण मुझे रिजेक्शन स्लिप दी जा रही है। बिल्कुल दोस्तों यही एक बड़े कारण है जिसके कारण बहुत सारे कैंडिडेटों को रिजेक्शन स्लिप आ रही है। जैसा कि आप सबको पता होगा 20 जनवरी को आपका रिजल्ट आने वाला है। बिल्कुल ऑफिशियली तरीके से एसएससी की साइट पे अपलोड कर दिया गया नोटिस कि 20 जनवरी को SSC GD कांस्टेबल भर्ती 2018 का रिजल्ट जारी किया जाएगा।
इसी बीच एक बड़ी लड़ाई चल रही है कि SSC GD कांस्टेबल 2018 में सभी जो पिचासी हज़ार कैंडिडेट है, जो पिचासी हज़ार मेडिकल फिट कैंडिडेट है, क्या उनको भर्ती होने का मौका मिल पाएगा? क्या सभी को इस बार भर्ती होने का मौका मिल पाएगा? क्या फाइनल मेरिट लिस्ट में सभी कैंडिडेटों को भर्ती किया जाएगा? मतलब फाइनल मेरिट लिस्ट में सभी कैंडिडेटों को शामिल किया जाएगा? क्योंकि यहाँ पर लगभग आपकी जो वैकेंसी है वो साठ हजार के लगभग है, लेकिन आपकी जो टोटल मेडिकल फिट कैंडिडेटों की संख्या की बात करें तो ये पिचासी हजार के लगभग है। बिल्कुल दोस्तों, पिचासी हजार के लगभग अगर बात करें तो पच्चीस हजार कैंडिडेट ऐसे होंगे जो इस भर्ती प्रक्रिया से बाहर हो सकते हैं अगर आपकी वैकेंसी इंक्रीज नहीं हुई तो। तो दोस्तों मैं बताता हूँ, लगातार सोशल मीडिया पर ट्वीट चल रहा है, बड़ा अभियान चल रहा है, लगातार अभ्यर्थियों के द्वारा बड़ा यहाँ पर कार्य किया जा रहा है वैकेंसी इंक्रीज करने को लेकर। पीएमओ हो या फिर सीआरपीएफ हो या यहाँ पर गृह मंत्रालय की तरफ से ट्वीट करके लगातार यहाँ पर वैकेंसी बढ़ाने की गुहार लगाई जा रही है अभ्यर्थियों की, क्योंकि काफी लंबा समय हो चुका है। 2018 की जो भर्ती अभी 2021 चल रहा है दोस्तों, काफी लंबा समय हो चुका है। काफी ज्यादा कैंडिडेट तो ऐसे हैं जो ओवरेज भी हो चुके हैं। बिल्कुल उन सभी के भविष्य के लिए, क्योंकि पैरामिलिट्री फोर्सेज में एक लाख ग्यारह हजार से ज्यादा कांस्टेबल के पदों पर वैकेंसी खाली पड़ी है। अगर गृह मंत्रालय इनमें से पच्चीस हजार वैकेंसी बढ़ाता है तो यहाँ पर सरकार को भी काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा इससे, क्योंकि पच्चीस हजार जवान उनको यहाँ पर फिजिकली, मेडिकली और रिटर्न क्वालिफाई हुए मिल जाएंगे। साथ ही पैरामिलिट्री फोर्सेज को जवानों की थोड़ी कमी चल रही है, वो भी पूर्ति हो जाएगी। साथ ही पच्चीस हजार युवा ऐसे हैं जिनके एक परिवार, उनके एक परिवारों का एक एक जवान है वो भर्ती होगा, जिससे उनके लिए भी एक काफ़ी अच्छी बात है। इसलिए सरकार को वैकेंसी है वो बढ़ानी चाहिए। लगातार उम्मीद जताए बैठे हैं कि वैकेंसी बढ़नी चाहिए, सभी मेडिकल फिट कैंडिडेटों को भर्ती होने का मौका मिलना चाहिए। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए और आगे आने वाली SSC GD कांस्टेबल भर्ती 2018 से जुड़ी हर प्रकार की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।